विगेंड पर एकी बिल्डिंग में काम करने वाले कोवरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो दीन दीन तब कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डाउन या एक होलिवोड की थ्रिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्ट आते हैं और एंडिंग में बहुत अच्छी है तो अंतक इस वीडियो को जरू देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर देजिए अब बिना किस दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी में गारेक्टर जेनिवर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फ्यांसी के साल उसका जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उन्होंने ब्रिक अप कर लिया था पर वीकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइज करने वाली थी इसके बारे में वो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइज था नेकसीन में हम हमारा और एक मैन क्यारक्टर देखते है इसका नाम में काय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उपर एक ही लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते है उसे कंफरेबल फील कराने के लिए जोक स्वेगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तभी अचनक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्टिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं करा था इन्होंने अलाम विगरा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वग नहीं करा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरी को नोटिस किया कैमेरी में वे विगरा करते हैं पर दुसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये phone करकर किसी के help मांग सकते थे पर range भी नहीं आ रही थी अब इस lift में ये 5 दिनों के लिए trapped है Friday, Saturday, Sunday और 2 दिन की छुटी थी Guy ने Jennifer को कहा कि मैंने अभी-अभी इस building में job join किया है उसे इस lift के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है Jennifer ने का आख कि कभी-कभी ये lift आवाज करती थी शायद इसी वज़े से stuck हो गई है Guy को अचानक से idea ये lift के उपर से ये exit हो सकते है हर lift में exit होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कुशिश की पर उसकी इतनी height नहीं थी फिर वो छुक कर Jennifer को ओपर की ceiling चेक करने के लिए गहता है Jennifer के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत try किया पर कुछ भी नहीं हुआ एक घंडा बीद गया और Jennifer realize करती है कि अब उसकी flight उसने miss करती है वो गुस्सा होगे और सारी चीज़ों को गालिया देने लगे उसे प्यास लगी थी तो गाये ने उसे अपनी बॉटल दी Jennifer उसका पानी बेने से मना कर दिया पर गाये ने कहा हमारे पास एक तोई पानी है दूसरी wine की बॉटल अब तुम decide करो वो मजाग में कहता है wine की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है Jennifer ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्ते है उसने विरबानी पी लिया था वो गाये को as a gesture एक चौकलेट दे दिया उसने का अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल मापकर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते है अब इसके बाद और चार घंटे बीट गए थे उसे पी करना था पर गाये के सामने इस तरी किससे टौलेट करना यह उसे अजीब लगता है गाये ने फिर उसे एक बाटल दी कहा कि एक नैचरल चीज़ है इसमें कोई भी शर्म करने की ज़रूरत नहीं है वो उसे मुडने के लगती है और फिर टौलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लिफ में जो ट्रॉइंग बनी थी उसी ट्रॉइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारी कोई भी गल्फिंड वेकरा नहीं जो तुम अगर घर पर ना हो तो पुलिस को कॉल करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे सप्राइज देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर वाइन की बॉटल खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे के ड्राइंग बनाने लगते हैं गाय ने जनिफर की बहुत ही अच्छे से ड्राइंग बनाई थी है पर जनिफर उसके एक फणी से ड्राइंग बनाती है जनिफर को इसके लिए बुरा लगा और वो गहती है तुमने मेरी जो पिक्चर बनाए इसे मेरी प्रोफाल पिक्चर रहूंगी बाते करते करते खाने पर डिसकस करने लगते हैं तो उन्हें भुगे थे तो जनिवर ने कहा कि सब्जेक्ट हम ठेज करते हैं अलग-अलग टॉपिक पर डिसकस करते हुए एक दुसरे के पार्टनर के साथ क्रेजी स्टोरी ये बताने लग जाते हैं जनिवर कहते हैं कि एक बार में मेरे बॉइफ्रेंड के साथ लाबररी में इंटिमेट हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में कहता है कि मेरी एक कोवर करती है हम एक बार ड्राइव पर गए थे वही पर इंटिमेट हुए थे ये सब बताते हुए उसे जनिवर के लिए फिलिंग्स आ गए जनिवर को भी इससे कोई भी प्रॉलम नहीं था फिरे दोनों यही पर इंटिमेट हो जाते हैं इंटिमेट होने के बाद गाई ने जनिवर से गा तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हो। ये पाद जनिवर को बहुत ही अजीब लगी। वो से अधिक हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे। वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी। उसक जनिवर के सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचूति एक दूसरे से बहुत ही दूर है कि सारा गाय महसूस करता है। उसके आग में असो आ गए थे। जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अजानक से गाय का बीहेवियर चे कराता किसी बेंडी में covenant है, उसने convince किया कि सब कुछ मैंने plan किया था, वो जनिवर यूसे पहचाने इसवgriff सने सबकुछ किया था, वो अहे भूकित से चाली निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है, जनिवर उस पर घुसा हो गए, कहती है कि अब-पुलिस को call कर ओंगे तुमने जो भी किया इसके लिए तुम्हें भुगदना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बंड कर दी जैनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दिया पर गाये ने उसे पकड़ लिया जैनिफर स्ट्रगल करते हो लिफ की की को मार देती है और इस वज़े से तूट गई थी अब एक्चॉल में इस लिफ में फस गए थे जैनिफर गुसा होकर अपने शू से गाये को अनकॉंशेस कर देती है उसे चेक करने के लिए आई पर गाये कॉंशेस था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जैनिफर के होश में आने के बाद गाये उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लैन था यहाँ लिफ में हमारे बीच में कोई भी डिस्ट्रेक्शन नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए प्रैक्टिकली हमारे पूरी रिलेशनशिप इस लिफ में होगे हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और ब्रेक अप भी हो गया जैनिफर अब भी बहुत गूसा थी उसने अपने फियांसे के लिए जो गिफ लायर था यह गाये ने चेक किया इसमें एक अच्छाचा शर्ट है जो गाये पहन लेता है गाये के बाज भी गिफ्ट है जिसमें सिगार, लाइटर और एक कटर है उसे में गाये ने लिफ का एक लाइट थोड़ दिया फिर उसे आइडिया आता है कि या लाइट बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के पॉटल से उसमें छट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिफर से करता है कि तुम मुझे सपोर्ट दो मैं उपर जाकर इस लिफ को खोल दूँगा जैनिफर उस पर बिल्यू नहीं करती कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुम्हें उपन कर दूँगी गाय को उस पर शक आने लगया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जैनिफर ने कही वो गहती कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंट किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूँगी गाय भी फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जैनिफर उपर आगे उपर आने के बाद जैनिफर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टर हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बना कर उपर आ जाता है जैनिफर ज़्यादा उपर चले गई थी वो डोर को पकड़ने वाले थी तब नीचे से गाय आया और उससे पकड़ कर फिर से लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनिफर होश में आ गई लिफ्ट तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटन निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कोशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है ये सब वक नहीं करेगा हमें बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम या से जल्द से निकल जाएंगे पर तुमें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैट को उसने का तुम सब कुछ अब कनफेस कर दो अगर गाय ने ऐसा नहीं किया तो जैनिफर उसे बहुत भी बुरी तरीके से हट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जैनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने ये सब किया क्यों गाय कहता है कि मैं हर रोज तुमें देखता था तुम बहुत भी ब्यूटिफोल थी पर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुम्हें अप्रोज नहीं कर पाता मैं हमेशा से सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक्चुल मैं एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुमें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तभी उसका एक्सिडन्ट हो गया उस पर चार्जर्ज लगे पर गाए के पास बहुत सारे पैसे थे तो सिक्स मन्स में वो बाहर आ गया पर बाहर आने के बाद उसे कोई भी काम नहीं मिलता था स्लोली स्लोली उसके फाइनाशल सिच्वेशन खराब हो गए और उसे सिक्रिटी गार्ड का काम करना पड़ा वो जैनिफर से करता है कि मैं फिर से मेरी ओर लाइफ को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया निक्सिन में हम देखते है कि मैट के साथ काम करने वाला सिक्रिटी गार्ड या अपनी गल्फरेंड को छत दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुटी ली थी वो वापस आने निवाला था पर गल्फरेंड को यहाँ लेकर आया वो रोडिस करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने कैमेरे में जैनिफर और गाय को लिफ्ट में देखा वो जल्दी से उनकी हेल्फ करने के लिए पहुँच गया फ्रेना है और लिफ्ट को ओपन करने की कोशिश करता है पर इस सिर्फ थोड़ी सी ओपन हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस जाता है तभी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुच कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालो करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बॉड़ी रख देता है जैनिफर को ले जाकर अपनी काड़ी की ट्रंग में ढाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया खपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोट डिस्क किया वो इसके बॉड़ फ्रेंड के बारे में उसे पूछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड जला सस्पिशेस होकर या से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार ढालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ति पर वो लेकर गया वो थ्रेश कैन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जेनिफर की बॉड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंग खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गई और आगे चलेगी उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था वो बहुत जादा गुस्ता हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को इडेजबिन में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डाल दिया इसे के साथ ये मूवी एंड हो गए अगर आपको वीड़ चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आते रहे तो तो फ्लीज इस चानल दो सब्सक्राइब कर दीजे और बेल रिटोवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू